हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि आप किस तरह से Active voice को Passive Voice में चेंज कर सकते हैं। तो आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों आज का पहला सेंटेंस है Hari had to do this work, यानी कि हरि को यह काम करना पड़ा। Hari had to do this work. तो दोस्तों यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है, किस चीज को करना पड़ा? This work, यह काम। तो ये क्या है? ऑब्जेक्ट है। और यहाँ पर वर्ब क्या है? टू do, इसे इन्फिनेटिव भी कहते हैं। यानी कि दोस्तों टू के बाद यदि कोई वर्ब आए, यानी to do, to read, to write, तो उसे इन्फिनेटिव कहा जाता है। जब भी कोई इन्फिनेटिव वर्ब रहे तो क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर टू do है तो इसे टू बी डन इसमें चेंज कर देंगे। यानी कि Passive Voice में चेंज करने के लिए टू do को टू बी डन लिखना पड़ेगा। तो दोस्तों हम लोग सभी जानते हैं कि Passive Voice में लिखने के लिए Active voice का जो ऑब्जेक्ट रहता है उसे सब्जेक्ट के रूप में लिखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे this work, और यहाँ पर हैड है तो यहाँ पर भी हैड लिखेंगे। This work had to be done by Hari. This work had to be done by Hari, यानी कि यह काम हरि के द्वारा किया जाना था। The boys have to write letters, यानी कि लड़कों को पत्र लिखना है। यहाँ पर हैव है और यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है? लेटर्स, तो इसे सबसे पहले लिखेंगे सब्जेक्ट के रूप में। उसके बाद यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब हैव है और यहाँ पर भी देखेंगे कि लेटर्स है, यानी कि एक से अधिक है, तो यहाँ पर भी have he use करेंगे। और यहाँ पर क्या हो जाएगा? To be written by the boys. Letters have to be written by the boys, यानी कि पत्र लड़कों द्वारा लिखा जाना है। नेक्स्ट सेंटेंस है दोस्तों, your sister will look after you, यानी कि तुम्हारी बहन तुम्हारी देखभाल करेगी। तो किसकी देखभाल करेगी? तुम्हारी। तो ये क्या है? ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा यू, और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाना है, यहाँ पर विल है तो यू के साथ भी विल लगता है, तो यहाँ पर विल लिखेंगे। You will be looked after by your sister. You will be looked after by your sister. तो यहाँ पर लुक आफ्टर का मतलब होता है देखभाल करना, तो यहाँ पर भी लुक के बाद आफ्टर जरूर आएगा। और यह सिंपल फ्यूचर टेंस में है, इसमें will be, shall be plus verb three use होता है Passive Voice में। You will be looked after by your sister. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है और काफी ट्रिकी है, किसी से भी मिस्टेक हो सकता है। द न्यूज प्लीज्ड हिम, यानी कि समाचार ने उसे खुश कर दिया। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है, हिम, तो इसे सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे और हिम से क्या बन जाएगा, ही, यानी हिम का सब्जेक्टिव फॉर्म क्या हो जाएगा, ही, तो यहाँ पर लिखेंगे ही। और यहाँ पर है प्लीज्ड, तो यह सिंपल पास्ट टेंस में है और सिंपल पास्ट टेंस में was were plus verb three का यूज होता है Passive Voice में, और ही के साथ वॉज लगता है तो यहाँ पर वॉज लगा देंगे, फिर यहाँ पर लिखेंगे प्लीज्ड, ही वॉज प्लीज्ड। अब दोस्तों यहाँ पर बाय का यूज नहीं करेंगे, यहाँ पर विद यूज करेंगे, प्लीज्ड विद द न्यूज, यानी कि दोस्तों हमेशा प्लीज्ड विद होता है, यानी कि आप प्लीज्ड बाय का यूज नहीं कर सकते हैं, हमेशा ही प्लीज्ड विद होता है। द रिजल्ट सरप्राइजेज मी, और यह सेंटेंस भी उसी तरह का है, द रिजल्ट सरप्राइजेज मी, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट है मी, तो इसे सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे तो यहाँ पर आई हो जाएगा। और यह सेंटेंस simple present tense में है तो यहाँ पर आई के साथ एम यूज करेंगे, I am surprised. अब दोस्तों सरप्राइज्ड के साथ हमेशा एट यूज होता है, I am surprised at the result, तो यहाँ पर भी आप बाय यूज नहीं करेंगे, एट यूज करेंगे, I am surprised at the result. I know him, मैं उसे जानता हूं। दोस्तों यह सेंटेंस काफी सिंपल है, लेकिन किसी से भी गलती हो सकती है। तो यहाँ पर हिम है ऑब्जेक्ट, तो इसे ही के रूप में लिखेंगे, ही के साथ इज लगता है क्योंकि यह सेंटेंस simple present tense में है, और नो का वर्ब थ्री नाउन हो जाएगा, he is noun to me. तो दोस्तों यहाँ पर बाय यूज नहीं होगा, यहाँ होगा to, he is noun to me. तो हमेशा याद रखेंगे कि नाउन के बाद यहाँ पर टू यूज करना है। नेक्स्ट सेंटेंस है दोस्तों, हिज प्रोग्रेस सेटिस्फाइड मी, यानी उसका प्रोग्रेस मुझे संतुष्ट किया। तो यह सिंपल पास्ट टेंस में है और यहाँ पर मी ऑब्जेक्ट है, तो इसे सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे तो मी से आई बन जाएगा। चूंकि यह सेंटेंस सिंपल पास्ट टेंस में है तो आई के साथ वॉज यूज करेंगे, आई वॉज सेटिस्फाइड अब दोस्तों यहाँ पर भी बाय का यूज नहीं करेंगे, हमेशा सेटिस्फाइड विद होता है तो यहाँ पर विद यूज करेंगे। I was satisfied with his progress. I was satisfied with his progress. The book interested Mister Sharma, यानी कि यह बुक मिस्टर शर्मा को इंटरेस्टेड किया। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है, मिस्टर शर्मा, इसे पहले लिखेंगे और यह भी सिंपल पास्ट टेंस में है तो यहाँ पर वॉज यूज करेंगे। मिस्टर शर्मा वॉज इंटरेस्टेड और इसके बाद इन यूज करेंगे, in the book. Mister Sharma was interested in the book, तो हमेशा इंटरेस्टेड इन यूज होता है। Years ago people believed that the earth was flat, यानी सालों पहले लोगों को विश्वास था कि पृथ्वी चपटी थी। तो यहाँ पर है पीपल बिलीव दैट, तो यदि रहे पीपल बिलीव्ड दैट या पीपल बिलीव दैट या फिर people feel that, people felt that या फिर आई फेल्ट दैट, तो इसे आप इट इज से शुरू कर सकते हैं या फिर इट वॉज से शुरू कर सकते हैं, यानी कि इट वॉज बिलीव्ड दैट। तो यहाँ पर लिखेंगे years ago it was believed that the earth was flat. Years ago it was believed that the earth was flat. और इसे इस तरीके से भी बना सकते हैं, years ago the earth was believed to be flat. Years ago the earth was believed to be flat. तो जैसा आपको अच्छा लगे आप बना सकते हैं Passive Voice में। People felt that the officers were corrupt, लोगों ने महसूस किया कि ऑफिसर्स भ्रष्ट थे। तो यहाँ पर भी आप इट वॉज फेल्ट दैट का भी यूज कर सकते हैं या फिर दी ऑफिसर्स इसे ही सब्जेक्ट बना सकते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे the officers were felt to be corrupt.
और आप इसे इस तरीके से भी बना सकते हैं, it was felt that the officers were corrupt. Next sentence है people say that he is a spy. लोग कहते हैं कि वह एक गुप्तचर है, स्पाई है। तो यहाँ पर आप दो तरीके से बना सकते हैं और मैं दोनों तरीके से बना देता हूँ। तो इसे इट इज सेड में चेंज कर देंगे, यानी कि यह कहा जाता है कि it is said that he is a spy, या फिर ही को सब्जेक्ट के रूप में लिख सकते हैं, he is said to be a spy. He is said to be a spy. अब दोस्तों यह पास्ट में है, यहाँ पर वॉज है। People say that he was a spy, लोग कहते हैं कि वह एक स्पाई था। तो दोस्तों इसमें एक खास बात यह है कि यहाँ पर से है, यानी कि इधर प्रेजेंट में है लेकिन इधर पास्ट में है। तो इसे इट इज सेड से ही शुरू करेंगे। It is said that he was a spy. It is said that he was a spy. और इसे आप इस तरीके से बना सकते हैं, he is said to have been a spy. तब आपको यहाँ पर वॉज के लिए हैव बीन यूज करना पड़ेगा। He is said to have been a spy. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है। The police arrested the thief and sent him to jail, यानी पुलिस ने चोर को गिरफ्तार किया और उसे जेल भेज दिया। तो यहाँ पर दो सेंटेंस है और एंड से जुड़ा हुआ है। तो पहले सेंटेंस में यानी जो फर्स्ट पार्ट है उसमें द थीफ ऑब्जेक्ट है और सेकंड पार्ट में हिम ऑब्जेक्ट है। बस करना कुछ नहीं है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट के रूप में लिखना है और यह सिंपल पास्ट टेंस में है, इसमें was were plus verb three use करना है। तो यहाँ पर द थीफ को पहले लिख देंगे, द थीफ वॉज अरेस्टेड। और दोस्तों जब भी पुलिस रहता है तो बाय द पुलिस नहीं लिखा जाता है, बस द थीफ वॉज अरेस्टेड इतना तक ही आप लिख सकते हैं। एंड अब दोस्तों यहाँ पर हिम है ऑब्जेक्ट, तो हिम से ही बन जाएगा, तो यहाँ पर लिखेंगे ही और ही के साथ वॉज लगता है, he was sent to jail.
The thief was arrested and he was sent to jail. आप ही वॉज को नहीं भी लिख सकते हैं, यदि आपको स्पोकन इंग्लिश में बोलना हो तो आप शॉर्ट में बोल सकते हैं the thief was arrested and sent to jail. She wrote the letter and posted it. तो यहाँ पर द लेटर ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर इट ऑब्जेक्ट है, तो दोनों को ही सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे the letter was written and it was posted by her. The letter was written and it was posted by her. और दोस्तों आज का आखिरी सेंटेंस है they looted the house and took away the things. तो यहाँ पर भी दो सेंटेंस है और दोनों में ऑब्जेक्ट क्या क्या है, यहाँ पर है द हाउस और यहाँ पर है द थिंग्स। तो यहाँ पर लिखेंगे the house was looted and the things, यहाँ पर थिंग्स है एक से अधिक है, वर यूज करेंगे, were taken away by them. They से देम बन जाएगा। The house was looted and the things were taken away by them, यानी कि उन लोगों के द्वारा घर लूटा गया और चीजें ले ली गई। उम्मीद करता हूं स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और Passive Voice के प्लेलिस्ट में जरूर जाइएगा और सभी वीडियोज को जरूर देखिए। यदि आप क्लास नाइन्थ और टेंथ में हैं तो आपके लिए भी बहुत कुछ है, एक बार प्लेलिस्ट जरूर चेक करेंगे। All right dear students and friends, thanks for watching. Have a great day. Enjoy yourself.